दोस्तों आज Tecno Pop eight को यूज करते हुए मेरा थर्टी डेज कंप्लीट हो गया है और इतने दिन यूज करने के बाद ये तो मुझे पता चल गया है इस फोन में क्या क्या पॉजिटिव और नेगेटिव चीज देखने को मिलता है। अगर आप Tecno Pop eight खरीदना चाहते हो तो आपको जरूर पता होना चाहिए इस फोन में क्या क्या नेगेटिव चीज मिलता है, क्योंकि खरीदने के बाद और अगर आपको पता चले तो आपको बहुत ही बुरा लगेगा। वेल, दोस्तों ये वीडियो आप एंड तक देखते रहिए। आज इस वीडियो में Tecno Pop eight का एक ऑनेस्ट रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो सबसे पहले आप इसके हाईलाइटेड स्पेसिफिकेशन देख लीजिए। इसमें यूनिसॉक का T six zero six chipset है, six point six inch H D plus display है, ट्वेल्व मेगापिक्सल का कैमरा है, डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ, five thousand M H battery और इनबॉक्स आता है टेन वाट का एडेप्टर। मेरे पास इसका four G B sixty four G B variant है और जिसका प्राइस हाल फिलहाल में six thousand five hundred ninety nine rupees है। और इसकी बॉक्स कंटेंट की तरफ देखा जाए, फोन के साथ charger, T P U case, type C cable, SIM ejector pin सब कुछ आता है। क्योंकि इस फोन को आप अनबॉक्स करके पहले दिन से यूज कर सकते हो, कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। वेल दोस्तों इसके डिजाइन देखो, डिजाइन खतरनाक है। ये फोन दो कलर में आता है, मेरे पास ब्लैक कलर है। इसके पीछे का जो डिजाइन है वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। हालांकि इसका कैमरा का बाम जो है वो स्लाइटली बाहर हुआ है। इसका फ्रेम देखो यार बहुत ज्यादा पतला है। इसका फ्रेम और बैक पैनल पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, लेकिन अच्छा वाला पॉलीकार्बोनेट यूज किया है। इतने दिनों से इसको मैं विदाउट बैक केस में यूज कर रहा हूँ, पीछे एक भी क्रैशेस नहीं आया है। तो इसके लिए मैं टेक्नो को स्पेशल thanks देना चाहूंगा। वेल, दोस्तों इस फोन बहुत ज्यादा लाइट वेट है, इसमें फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी है। इसके बावजूद भी ये फोन सिर्फ एक सौ छियासी ग्राम का आता है और इन हैंड फील भी बहुत ही अच्छा है। विदाउट बैक केस में फोन हाथों से स्लिप वगैरह नहीं होता है क्योंकि इसके बैक पैनल में मैट फिनिशिंग है। बाकी ये फोन पीछे से दबता नहीं है और इसके डिस्प्ले में कौन सा ग्लास का प्रोटेक्शन है वो कंपनी वालों ने मेंशन नहीं किया है। और इतने दिनों से यूज कर रहा हूँ, इसके ऊपर टेम्पर्ड ग्लास मैंने नहीं लगाया भाई, एक दो बार गिर गया फिर भी यहाँ पर इतना ज्यादा क्रैशेस नहीं आया है। नो डाउट फोन का डिजाइन प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा है और आपको भी पसंद आएगा। लेकिन दोस्तों इसका जो डिस्प्ले है ना वो मुझे बहुत ज्यादा इंप्रेस कर दिया है, क्योंकि दोस्तों ये फोन बजट में आता है और बजट में ये phone centre punch hole display लेकर आता है और डिस्प्ले का साइज भी बड़ा रखा है। इसमें आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो। प्राइस के हिसाब से बेजल और चेन भी छोटा रखा है और इसमें तो नब्बे हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। जब आप यूज करोगे स्मूथनेस बहुत ही अच्छा सा मिलता है। लेकिन इसका जो ब्राइटनेस है वो मुझे इतना खास नहीं लगा है। इंडोर में जब आप यूज करोगे ब्राइटनेस का कमियां तो महसूस नहीं होगा, लेकिन जब आप डायरेक्ट सनलाइट में इसको यूज करोगे तो फोन बहुत ज्यादा स्ट्रगल करता है और ब्राइटनेस का कमी आपको जरूर महसूस होगा। बाकी जब आप यूट्यूब पर वीडियो देखोगे आप सेवन ट्वेंटी पी में मैक्सिमम वीडियो देख सकते हो।
इससे ऊपर का वीडियो सपोर्ट नहीं करता है। अगर इसमें full H D video support होता तो और भी अच्छा होता। ऐसे भी इसका डिस्प्ले का रेजोल्यूशन एच डी प्लस है, उसके हिसाब से यहाँ पर जो कलर कॉन्ट्रास्ट और डिटेलिंग जो आता है ना वीडियो में, मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। बाकी इसमें आप इंटरटेनमेंट का मजा भरपूर ले सकते हो, क्योंकि डुअल स्टीरियो स्पीकर है, जब म्यूजिक प्ले होता है सुनने का जो मजा है ना वो नेक्स्ट लेवल हो जाता है। हालांकि फुल वाले में इसका जो बैक पैनल जो है ना वो हल्का सा वाइब्रेट करता है, लेकिन आपको तो पता है दोस्तों कोई भी फोन हो उसमें नेटवर्क कनेक्टिविटी तगड़ा होना चाहिए। दोस्तों एक फोर जी फोन है, उसके हिसाब से इसमें फोर जी का स्पीड बहुत ही अच्छा मिलता है। फोर जी वोल्टी तो मिल जाएगा लेकिन फोर जी प्लस यहाँ पर नहीं मिलेगा, तो इसके वजह से फोर जी का जो असली मजा है इस फोन में आप नहीं ले पाओगे। लेकिन इसमें आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो और इसमें जो माइक मिलता है वो नॉइस को बहुत ही अच्छी तरीके से कैंसिलिंग कर लेता है। लेकिन दोस्तों इसमें डेडिकेटेड प्रॉक्सिमिटी सेंसर नहीं मिलता है, तो इसलिए जब आप कॉल में बात करोगे तो आपको पावर बटन को प्रेस करके इसके डिस्प्ले को ऑफ करना होगा। इसमें डायनामिक मोड है भाई, जब आप इसको चार्ज में लगाओगे सेंटर पंचोल से पॉपअप विंडो ओपन होता है और यहाँ पर चार्जिंग एनिमेशन भी शो होता है, चार्जिंग परसेंटेज भी शो होता है। ये फीचर्स बजट फोन में मिल रहा है, ये चीज मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। लेकिन इस फोन में आप ओ टी जी को कनेक्ट कर सकते हो और सिक्योरिटी के लिए इसमें साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर है। इसका स्पीड मुझे एवरेज लगा है। इस फोन को पावर देने के लिए फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, लेकिन आप तो जानना चाहते हो इतने दिन यूज करने के बाद इसका बैटरी बैकअप कैसे मिल रहा है। देखो भाई, इनबॉक्स जो टेन वाट का एडेप्टर आता है फुल चार्ज होने के लिए दो घंटे के आसपास में टाइम लेता है। टाइम थोड़ा सा ज्यादा लेता है चार्ज होने के लिए, लेकिन इसका बैटरी बैकअप हाल फिलहाल में भी मुझे दोस्तों सुपर मिल रहा है। मैं इसको फुल चार्ज करके सारे दिन यूज करता हूँ, आराम से निकल जाता है इसका बैटरी बैकअप, क्योंकि screen on time battery backup हाल फिलहाल में मुझे सिक्स आवर्स के आसपास में मिल रहा है। बहुत ही अच्छा सा इसका बैटरी बैकअप है। वेल दोस्तों इसकी परफॉर्मेंस की बात किया जाए तो इसमें यूनिसॉक का T six zero six chipset है, ट्वेल्व नैनोमीटर पर बना हुआ है। मेरे पास four G B sixty four G B variant है, L P D D R four X RAM के साथ आता है और U F S two point two का स्टोरेज टाइप है। ऑब्वियसली इसमें वर्चुअल रैम का फीचर्स मिलता है, आप अप टू और फोर जी बी रैम को ऐड कर सकते हो, आपके फोन में total eight G B RAM हो जाएगा। वेल इसका आप अंतुतु स्कोर देख लीजिए, दो लाख प्लस आता है और इस प्राइस सेगमेंट में ऐसे अंतुतु स्कोर आना बहुत ही बड़ी बात है। वेल मैं इस फोन को इतने दिनों से नॉर्मल यूज करता हूँ और नॉर्मल यूज में फोन हैंग वगैरह नहीं करता है, लेकिन जब आप हेवी यूज करने के लिए कोशिश करोगे तब ये फोन थोड़े से अटक जाता है, क्योंकि इसका जो चिपसेट है वो नॉर्मल यूजर को टारगेट करता है दोस्तों। फिर भी अगर आप मल्टीपल ऐप में काम करना चाहते हो तो आप काम कर सकते हो, लेकिन आप ज्यादा देर तक करोगे तो तब दिक्कत आने वाला है। बाकी आप इसका ऐप ओपनिंग स्पीड देख लीजिए, मुझे तो ठीक ठाक लग रहा है, लेकिन ऐप ओपन ऐप क्लोज में एनिमेशन यहाँ पर नहीं मिलता है। अगर आप इस फोन में लो ग्राफिक गेम खेलना चाहते हो तो आप इजीली खेल सकते हो, यहाँ पर कुछ भी दिक्कत नहीं होता है।
अगर आप बी जी एम आई जैसा हाई ग्राफिक गेम खेलना चाहते हो तो इसमें आप थर्टी एफ पी एस में खेल सकते हो। अच्छी बात तो है इसमें जायरो सेंसर मिल जाता है, डिले है लेकिन ये सेंसर मिल रहा है वो बड़ी बात है। दोस्तों थर्टी एफ पी एस में मैंने बहुत बार गेम खेल के देख लिया दोस्तों। कैजुअल गेमिंग के लिए तो ठीक है, अगर आप तीस मिनट से ज्यादा गेम खेलने के लिए कोशिश करोगे तब ये फोन अटक जाएगा भाई। तो ओवरऑल दोस्तों ये फोन प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक परफॉर्मेंस निकाल कर दे रहा है। बाकी इसकी कैमरा की बात किया जाए तो फोन के पीछे में है डुअल कैमरा सेटअप और इसका जो सेल्फी कैमरा है वो एट मेगापिक्सल का है। दोस्तों इसके बैक कैमरा से आप शानदार फोटो ले सकते हो, डे लाइट में कुछ भी दिक्कत नहीं है, हर फोटो में लाइट बहुत ही अच्छा आता है, उसी के साथ डिटेलिंग भी बहुत ही अच्छा आता है। कुछ फोटो में जूम करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो कलर कॉन्ट्रास्ट और डिटेलिंग कितना प्यारा सा आता है। फोटो खींचने के दौरान यहाँ पर ऑटो फोकस में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। स्किन टोन का कलर को भी ये फोन ठीक ठाक तरीके से मैनेज कर लेता है। लेकिन इसका जो सेल्फी कैमरा है यहाँ पर कलर टोन में बहुत गड़बड़ करता है यार। यहाँ पर आप देख सकते हो पीछे की तरफ जो पेड़ पौधा का कलर है वो ज्यादा येलो कर दिया है और यहाँ पर सारे फोटो में आपको येलो कलर के टोन देखने को मिलेगा। इसलिए यहाँ पर स्किन टोन की कलर को सेल्फी कैमरा में इतने अच्छी तरीके से फोन मैनेज नहीं कर पाता है। लेकिन जब आप इसकी बैक कैमरा से वीडियो रिकॉर्ड करोगे आप फुल एच डी में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो और यहाँ पर दोनों कैमरा का वीडियो सैंपल आपके सामने है। यहाँ पर आप देख सकते हो कलर कॉन्ट्रास्ट और यहाँ पर वीडियो में जो ऑटो फोकस है वो ठीक ठाक मिल जाता है। हाल फिलहाल में ये phone Android thirteen go edition में रन हो रहा है और इतने दिनों से यूज कर रहा हूँ, एक भी अपडेट यहाँ पर नहीं आया है और कंपनी वालों ने कुछ भी नहीं बताया दोस्तों इसमें एंड्रॉइड फोर्टीन गो एडिशन का अपडेट मिलेगा कि नहीं। मुझे लगता है दोस्तों इसमें एंड्रॉइड फोर्टीन गो एडिशन का अपडेट नहीं मिलेगा, एंड्रॉइड थर्टीन गो एडिशन के साथ आपको रहना होगा। बाकी इसकी यू आई की बात किया जाए तो इसमें आपको ब्लूटूथ देखने को मिलेगा, लेकिन अच्छी बात है इसमें एड्स वगैरह नहीं आता है और इसकी यू आई में बहुत ही अच्छा अच्छा फीचर्स मिल जाता है। यू आई यूज करने में बहुत ज़्यादा स्मूथ है भाई और थोड़ी बहुत तो बग्स आपको देखने को मिलेगा जो अपडेट के जरिए फिक्स्ड हो सकता है, लेकिन अपडेट मिलेगा कि नहीं इसके ऊपर कोई गारंटी नहीं है। वेल दोस्तों आप फाइनल कंक्लूजन की बात करते हैं, इस Tecno Pop eight को खरीदना चाहिए कि नहीं। इस फोन में जो सारा पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट देखने को मिलता है सब कुछ आपके सामने है। आप सिर्फ नेगेटिव पॉइंट की तरफ ध्यान दीजिए। इसकी डिस्प्ले का जो ब्राइटनेस जो है ना वो इतना अच्छा नहीं है, इसमें फोर जी प्लस तो नहीं मिलता है, इसमें लेटेस्ट एंड्रॉइड का आपको अपडेट नहीं मिलेगा। तो इस फोन में तो तीन मेजर प्रॉब्लम्स देखने को मिलता है, इसको आपको कॉम्प्रोमाइज करना होगा। अगर आप कॉम्प्रोमाइज कर लेते हो तो ये फोन आपके लिए इस प्राइस सेगमेंट में बहुत ही अच्छा सा फोन रहने वाला है। तो इतने दिन यूज करने के बाद मुझे लग रहा है दोस्तों Tecno Pop eight आपका मम्मी पापा या एक ऐसे यूजर के लिए बेस्ट होगा जो फोन को नॉर्मल यूज करता है और उसको टेक के बारे में इतना ज्यादा नॉलेज नहीं है। अगर आप ऐसे यूजर के लिए इसको खरीदना चाहते हो तो ये फोन परफेक्ट होगा, तो आप जरूर ले सकते हो। वेल इसमें जो नेगेटिव पॉइंट मिलता है वो आपको थोड़ा सा ध्यान से रखकर इसको बाय करना होगा। मैं इस Tecno Pop eight को खुद के पैसे से खरीद के पिछले तीस दिन तक यूज करके इसकी सारी पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट के बारे में मैंने आपको ऑनेस्टली बताया, ऐसे आपको कोई नहीं बताएगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़े से भी हेल्पफुल लगा है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। हो सके तो ये वीडियो आपके रिश्तेदार और दोस्त के साथ भी शेयर कर देना, उसका और मेरा दोनों का मदद होगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों।